Ishan Kishan की शानदार दोहरे शतक की पारी को, इन खास 210 रनों को किस तरह से सराहा है भारतीय क्रिकेट के दिग्गजों ने, इस शानदार दोहरे शतक पर क्या कुछ कहना है वीरेंद्र सहवाग से लेकर सिक्सर किंग युवराज सिंह का, क्या कुछ कहना है टर्बोनेटर हरभजन सिंह का, और साथ ही में चिन्ना थला कहलाए जाने वाले मिस्टर आईपीएल सुरेश रैना का, वो सब आपको बताएंगे इस वीडियो में बारी बारी से क्रिकेट की क्या दिग्गज ने क्या कुछ टिप्पणी की है Ishan Kishan के इस दोहरे शतक पर। Cricket In India के चैनल पर हैं आप, मैं हूं आपके साथ लक्षित। आज Ishan Kishan ने सिर्फ दोहरा शतक नहीं लगाया है, बल्कि आने वाले 2023 के ओडीआई वर्ल्ड कप में भारतीय टीम की एक बड़ी गुत्थी को भी हल किया है कि कौन सा खिलाड़ी कर सकता है रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग। उसके अंदर Ishan Kishan ने अपना नाम प्रबल दावेदारी में डाल दिया है आज इस दोहरे शतक के साथ। इसी के साथ सबसे युवा बल्लेबाज बने हैं Ishan Kishan और सबसे कम गेंदों में दोहरा शतक भी पूरा किया है। लेकिन इस खास 210 रनों की पारी के बाद, जिसके अंदर चौके और छक्कों की बारिश थी, क्या कुछ कहना है भारतीय क्रिकेट के दिग्गजों का इस खास पारी पे? सबसे पहले आपको बता दिया जाए नजफगढ़ के नवाब वीरेंद्र सहवाग, जिन्होंने इससे पहले वेस्ट इंडीज के सामने 219 रन की पारी खेली थी, उन्होंने क्या कुछ कहा है इस डबल सेंचुरी के बारे में। वीरेंद्र सहवाग ने ट्वीट किया जहां पर उन्होंने साफ-साफ लिखा कि एक खास इनिंग और एक ब्रिलियंट पारी आई है यहां पर Ishan Kishan की तरफ से, और अगर आने वाले समय में भारतीय क्रिकेट को संवरना है तो जिस तरह की बल्लेबाजी की है Ishan Kishan ने, कुछ इसी ही भांति की बल्लेबाजी करनी होगी हमारे बाकी बैटर्स को भी। इसके बाद आपको बताएं, सिक्सर किंग युवराज सिंह ने भी की है Ishan Kishan की तारीफ, जहां उन्होंने Ishan Kishan की इस पारी को लाइफ टाइम की उनकी सबसे बेस्ट पारी कहा है। ये ट्वीट की तस्वीर आप जरूर देख सकते हैं, जहां पर युवराज सिंह ने Ishan Kishan के इस शानदार दोहरे शतक को सराहा है। तो उसके बाद युवराज सिंह के जोड़ीदार खिलाड़ी हरभजन सिंह यानी कि the Turbanator, जो इन दिनों राज्यसभा के भी मेंबर हैं, उन्होंने ट्वीट किया वेल प्लेड चैंप, और इसी के साथ उन्होंने की है Ishan Kishan की तारीफ। जबकि उसके साथ आपको बता दिया जाए इसी अंदाज में कुछ बल्लेबाजी करने वाले सुरेश रैना का क्या कहना है। तो सुरेश रैना ने यही कहा कि जिस तरह की पारी Ishan Kishan ने खेली है, शायद ऐसा काम उनके अलावा कोई और कर भी ना पाए। उसी के साथ में उन्होंने भी Ishan Kishan को इस शानदार नॉक के लिए काफी ज्यादा मुबारकबाद दी है। और उसके बाद आपको बता दिया जाए, Ishan Kishan को जिसने शानदार का नाम दिया था वो कोई और नहीं बल्कि क्रिकेट कमेंटेटर और पूर्व खिलाड़ी आकाश चोपड़ा हैं। आकाश चोपड़ा ने दो ट्वीट्स किए। सबसे पहले उन्होंने अपने अंदाज में Ishan Kishan को शानदार किशन कहा और उसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया मुकाबला खत्म होने के बाद, जहां उन्होंने लिखा कि Ishan Kishan ने बांग्लादेश को 28 रनों से हरा दिया, क्योंकि Ishan Kishan ने 210 रन बनाए। बांग्लादेश के सभी 11 खिलाड़ियों ने कुल मिलाकर बनाए एक रन और वो 28 रन पीछे रह गए पूरे के पूरे Ishan Kishan के टोटल से भी, जिसके चलते Ishan Kishan के दोहरे शतक से थोड़ी सी बांग्लादेश की भी टांग खींची है यहाँ पर आकाश चोपड़ा ने। और उसके बाद आखिरी नंबर पे आपको बताएंगे क्या कुछ का है इंडिया के टी ट्वेंटी के किंग यानी कि सूर्य कुमार यादव ने Ishan Kishan की स्पेशल डबल सेंचुरी के बारे में। तो उन्होंने Ishan Kishan की कुछ तस्वीरें डाली अपने ट्वीट में और साथ ही में उन तस्वीरों के साथ कैप्शन में अपने अंदाज में सूर्य कुमार यादव ने रोर लिखा, जिसने दर्शाया है कि सूर्य कुमार यादव भी तारीफ कर रहे हैं Ishan Kishan की इस शानदार पारी की। ये तो कहना था भारतीय क्रिकेट के दिग्गजों का Ishan Kishan के इस दोहरे शतक के बारे में, लेकिन क्या कुछ है आपकी टिप्पणी? क्या आपके हिसाब से Ishan Kishan को ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 में शामिल करना चाहिए या नहीं? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।